भाइयों, आज हम व्यक्तिगत खेती की बात कर रहे हैं कि हमें जो खेती किए हैं, dhaniya ki kheti हमारी है, तो हम आज dhaniya की बात कर रहे हैं और समय जो हमें जिस समय लगा देना है, तो किसान भाइयों dhaniya ki kheti की बात कर लेंगे और आपको अभी हम थोड़ा दिखाएंगे भी कि dhaniya ki kheti किस तरह की जाती है, हमारे खेतों में dhaniya किस तरह लगा हुआ है। मैं उत्तम कुमार मौर्य अपने Maurya Channel में सभी किसान भाइयों का स्वागत करता हूं। बने रहिए हमारे Maurya Channel में। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए किसान भाइयों, जो अभी हमारे नए किसान हमसे जुड़ रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें और लाइक भी कर लें ताकि हर एक जानकारी उन तक पहुंचती रहे। तो चलिए किसान भाइयों, मैं आज dhaniya दिखा रहा हूं आप लोगों को कि मेरी dhaniya अब कटाई के कगार पर हो चुकी है, हार्वेस्टिंग के कगार पर हो चुकी है। अभी शेष थोड़ा समय लगेगा, हफ्ता दस दिन लग सकती है हमारे dhaniya में कटाई के लिए, हार्वेस्टिंग के लिए। लेकिन जो dhaniya है बहुत ही हूबहू है, आप देख सकते हैं किसान भाइयों। ये आप देख सकते हैं किसान भाइयों कि मेरी ये dhaniya लगी हुई है, ये लगभग मेरा एक बीघे से ऊपर है किसान भाइयों। ये मेरी dhaniya मैं इसको जनवरी में लगा दिया था, अब इधर फरवरी में हमारा चालू है और फरवरी में हमें अच्छा उत्पादन ये dhaniya देगी किसान भाइयों। यदि आप अभी खेती नहीं किया, dhaniya किया करने की सोच रहे हैं तो किसान भाइयों अब हमें शेष जो समय है बहुत ही अच्छा समय है, बहुत ही मौसम भी बहुत ही अच्छा है, बहुत बेहतरीन मौसम है, जो हमें dhaniya लगाने का समय है, बहुत ही अच्छा समय है, मौसम भी उसी अनुसार है। किसान भाइयों आप dhaniya ki kheti ज़रूर कीजिएगा। ये जो dhaniya आप देख रहे हैं, अब ये हमारा दस दिन के अंदर शेष कटाई बहुत ही अच्छे से हम इसका कर लेंगे और मंडियों में इसका जो रेट रहेगा दस दिन के अंदर बहुत ही अच्छा मिलने वाला है किसान भाइयों। तो अब हम dhaniya ki kheti किए हैं, लेकिन हम दो प्रकार की खेती की है किसान भाइयों। इधर हमारी खेती एक तो इधर दस दिन के अंदर शेष हमारी dhaniya ये कटाई होने लगेंगी और जो भी हमने dhaniya लगाई है वो भी मेरी dhaniya अंकुर ही हो रही है। अभी इसमें शेष जमाव बराबर नहीं आए हैं, जमाव के कगार पर है, वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। लेकिन ये जो मेरी dhaniya लगी हुई है ये आप देख सकते हैं। अब हम ऐसे ही अंदाज़ा लगा सकते हैं किसान भाइयों कि यदि हमारी ये दस दिन के अंदर शेष इसकी हमें कटाई कर लेनी होगी तो हमें और भी dhaniya जो हमारी पिछड़ी है अभी, वो हमें लगभग पच्चीस दिन के बाद या महीने बाद अगर हम कटाई करेंगे तो उसका क्या रेट रहेगा, क्या भाव रहेगा मंडियों बाज़ार में। तो किसान भाइयों आप dhaniya ki kheti ये नहीं किए हैं, करने की सोच रहे हैं, तो किसान भाइयों यदि आप dhaniya लगाने जा रहे हैं तो आपको लास्ट फरवरी तक आपकी dhaniya लग जानी चाहिए, तभी आपको अच्छा उत्पादन मिल सकता है। तभी आप फरवरी में यदि आपका लास्ट तक लग जाएगा तो मार्च में बहुत ही अच्छा रेट दे करके जाएगी किसान भाइयों। जो आपकी ये dhaniya रहेगी बहुत ही अच्छा प्रॉफिट आपको दे कर जाएगी। तो किसान भाइयों dhaniya ki kheti कम लागत के साथ होती है, ये हर एक किसान भाई जानते हैं। लेकिन मैं जो किया हूँ खेती, उस तकनीकी से आप खेती करें, उस तरीके से आप खेती करेंगे तो बहुत ही लाजवाब रहेगा किसान भाइयों। तो आप dhaniya ki kheti, हम जो अपने Maurya Channel में वीडियो अपलोड किया था, आप जानकारी लेना चाहते हैं और भी अच्छा विधिवत जानकारी लेना चाहते हैं, लाइव वीडियो हमारी है, उससे आप जानकारी ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, जो मेरी ये dhaniya है, अब हम आंकड़ा लगा सकते हैं, यदि हम इससे हार्वेस्टिंग ले सकते हैं तो इसका अनुमान ये है कि इससे जो हमें प्रॉफिट हो सकता है, ये लगभग तीस से पैंतीस हज़ार के करीब हम कर सकते हैं किसान भाइयों, जो मेरी dhaniya लगी है इस समय का रेट से। लेकिन जब हमारी मार्च में dhaniya तैयार होगी तो हम कितना रेट ले सकते हैं। यदि हमें एक बीघे लगाए हैं या एक बीघे से आप ज़्यादा लगाने का सोच रहे हैं तो किसान भाइयों आप उस तरीके से लगाइए। किसान भाइयों, इसमें ज़्यादा लागत भी नहीं लगती है। इसमें लागत क्या लगती है, एक बार आपको खेत को अच्छे तरीके से बना करके और बुआई कर देना होगा। इसके बाद आपको सिंचाई की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि इस समय का मौसम बहुत ही अच्छा है और इस मौसम में सिंचाई ज़्यादा उपयुक्त होती है। आप सिंचाई बराबर करते रहिएगा और इससे अच्छा हार्वेस्टिंग लेते रहिएगा और प्रॉफिट भी आपको होती रहेंगी। तो किसान भाइयों, आप dhaniya ki kheti ज़रूर करें। जो हमारे छोटे किसान हैं, अभी तक लगाने का सोच रहे हैं कि कौन सी फसल हमें लगाना है, तो किसान भाइयों आप dhaniya ki kheti ज़रूर करें, क्योंकि dhaniya में ज़्यादा लागत नहीं लगती है। एक बार आप लगा देंगे तो आपको पचास से पचपन दिन के अंदर शेष आपकी dhaniya तैयार हो जाएंगी और आप पैसे के लिए तैयार हो जाएंगे। आप पैसा भी अच्छा उठा सकते हैं, इससे इनकम भी अच्छा ले सकते हैं। तो किसान भैया आप dhaniya ki kheti ज़रूर करें। और जो मैं अभी दूसरी खेती दिखाऊंगा किसान भाइयों अपनी, कि मैंने dhaniya बुआई कर दी है, तो वो भी आपको दिखाऊंगा। किसान भाइयों, अब आप देख सकते हैं जो मेरी ये दूसरी dhaniya है, जो मैंने अभी जल्द से जल्द इसकी बुआई की है, तो इसका आप जर्मिनेशन देख सकते हैं कितना अच्छा जर्मिनेशन आ चुका है। और ये जब हमारा तैयार होगी तो आप देख सकते हैं फरवरी में मैंने लगाया है, मार्च में हमें बहुत ही अच्छा इसका रिस्पांस मिलेगा किसान भाइयों, क्योंकि इसका जो रेट रहेगा उस समय का भाव रहेगा बहुत ही अच्छा रहेगा और बहुत ही मंडी और बाज़ारों का जो रेट रहेगा बहुत ही हाई होने वाला है किसान भाइयों। तो आप अभी तक यार लगाने का सोच रहे हैं, नहीं लगाए हैं, किस तरह लगाना है, तो किसान भाइयों अब मैंने इसमें ज़्यादा हमें लागत के साथ नहीं लगाना है। किसान भाइयों, जो मैंने बीज का इसमें चयन किया है वह है ग्लोबल कंपनी के नाम से है। ये हाइब्रिड सीड में आता है। आपके नज़दीकी बाज़ार में या मार्केट में जो भी नाम से बीज आती है किसान भाइयों, लेकिन एक बार आपको ध्यान रहे कि आपको जब कभी लगाना है तो हाइब्रिड ही सीड लगाना है, क्योंकि हाइब्रिड सीड सबसे ही अच्छी होती है, क्योंकि इसमें जो पत्तियां होती हैं बहुत ही अच्छी आती हैं।
और जो इसका जर्मिनेशन होता है किसान भाइयों, बहुत ही अच्छा होता है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा मेरा जर्मिनेशन आ चुका है, ये आप देख सकते हैं। तो किसान भाइयों, आप इस तरह खेती करना है, लेकिन एक बात आपको ध्यान रहे कि मैंने इसको किस तरह संशोधित करके लगाया है। तो किसान भाइयों, आपको बीज लाने से पहले एक बात बता दूं कि आप बीज को शेष 12 घंटे पानी में भिगो कर रखना है। उसके बाद शेष 12 घंटे के बाद आपको निकाल लेना है। आपको बोरी या कट्टे से या गोनी से ढक देना है। फिर शेष 12 घंटे वो भी बीत जाने के बाद आपको बुआई कर देना है। करना तो आपको नमी बराबर खेतों में होनी चाहिए किसान भाइयों। आपको इस तरह बुआई करना है, तभी आपका जर्मिनेशन बहुत ही अच्छा आएगा। किसान भाइयों, आप dhaniya ki kheti इस तरह ज़रूर करें, ताकि हर एक किसान भाइयों को मैं संबोधित करता हूं कि आप जब कभी खेती करें तो थोड़ा सावधानी बरतें और थोड़ा जानकारी लेकर के ही खेती करें। यदि उन्हें और भी जानकारी चाहिए तो अभी चैनल पर हमारे जो भी नए किसान हैं, अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर एक जानकारी उन तक पहुंचती रहेगी। इसके लिए मैं हर एक किसान भाइयों को कहना चाहूँगा, जय हिंद।